ओम शांति। आज आपका चौरानवे दिन का वरदान और आज के वरदान में बहुत महत्वपूर्ण बात, सारी दुनिया परमात्मा को, खुदा को, भगवान को ढूंढ रही है और परमात्मा कहते हैं कि मैं जब धरती पर आता हूँ तो इतना गुप्त तरीके से आता हूँ कि बहुत सारी आत्माएँ जो अपने आप को देह समझ कर बैठी हैं या देह के अहंकार में हैं, वो मुझ परम पिता परमात्मा को पहचान ही नहीं सकती। क्यों? क्योंकि मैं एक आत्मा हूँ, मुझे पहचानने के लिए अपने आप को आत्मा निश्चय करना बहुत ज़रूरी है। तो परमपिता परमात्मा हमें आध्यात्मिक आत्मिक अध्ययन करना, आध्यात्मिक ज्ञान देते हैं कि जब तक अपने आप को आत्मा नहीं समझ पाओगे तब तक मुझे देहधारियों में ढूंढोगे, मतलब कि मेरा स्वरूप ही तुम देह के अनुसार ढूंढोगे कि किसी शरीर में भगवान आते हैं या किसी शरीर में पैदा होकर के भगवान इस दुनिया में रहते हैं। लेकिन परमात्मा कहते हैं मैं शरीर में ज़रूर आता हूँ, लेकिन मेरा स्वयं खुद का शरीर है ही नहीं। तो मैं किस प्रकार से आता हूँ, किस गुप्त तरीके से आता हूँ और कैसे इस दुनिया में आकर के तुम्हें कर्म कैसे करने हैं, उठना बैठना खाना पीना सोना, सब कुछ मैं तुम्हें सिखाता हूँ ताकि तुम दिव्य बनो। तुम पतित बन चुके हो और पतित से तुम अब देवता बनो। परमात्मा हमें असुर से देवता बनाने आते हैं। सारी दुनिया आज असुर बनी हुई है। तो इसी चीज को गहराई से समझें कि हमारे कर्म कैसे हों। तो आज बाबा क्या कहते हैं देखें उसे। स्वयं की स्मृति में रहे। स्वयं की स्मृति, स्वयं कौन है? मैं हूं एक आत्मा, एक बिंदु प्रकाश, ना स्त्री ना पुरुष, ना हिंदू मुस्लिम, ना सिख ना ईसाई, ना किसी देश या प्रांत से मेरा रिलेशन। मैं आत्मा इस धरती पर एक कुछ समय के लिए आई हुई, नाटकशाला में आई हुई एक्टर, और आई कहाँ से? परम धाम से। तो ये जो जितने भी टेम्परेरी नाम निशान हमने जो लिए हैं इस धरती पर आकर के, वो टेम्परेरी हैं सारे, जिस कारण से आज हम आपस में लड़ रहे झगड़ रहे हैं। तो उन सब चीज़ों को भूल, सारे धर्मों को भूल, मेरी शरण में आओ, परमात्मा ने कहा हुआ है ये। तो बाबा कहते हैं स्वयं की स्मृति में रहे कि मैं कौन हूं, अपने हर कर्म को संयम मतलब नियम बनाने वाले अथॉरिटी स्वरूप भवा। तभी हमारे अंदर अथॉरिटी आती है जब हम सत्य कर्म करते हैं। सत्य कर्म कब कर पाएंगे? जब हम परमात्मा सत्य के साथ में जुड़ करके अपनी सत्य पहचान के अनुसार कर्म करेंगे कि मैं अगर आत्मा हूं तो मुझे सोचना कैसे है, बोलना कैसे है, कर्म कैसे करने इन आत्माओं के साथ में, इन परिस्थितियों में। तो देहाभिमान में आएंगे तो अहंकार, ईर्ष्या, घृणा आएगी। यही तो सारी प्रैक्टिस है हमारी ब्रह्मा कुमारी इसमें। तो बाबा कहते हैं जैसे साकार में, साकार में मतलब इस दुनिया में, धरती में परमात्मा जब आते हैं, स्वयं की स्मृति में रहने से, मतलब कि आत्मिक स्मृति में रहने से जो कर्म किया, बाबा ने ब्रह्मा के तन में आकर के हमें दिखाया कि कर्म कैसे करने तो जो कर्म किया वही ब्राह्मण परिवार का संयम बन गया, वही रूल रेगुलेशन बन गया कि इसी अनुसार सोना, उठना, खाना, पीना, बैठना, सब कुछ बाबा कैसे करते हैं वही देख करके हमने सीखा। तो ब्रह्मा बाबा के तन में प्रवेश कर करके परमात्मा पिता ने आत्मिक स्वरूप में रहना कैसे वो तो सिखाया ही सिखाया ब्रह्मा के द्वारा। और बच्चे देखते थे उनको कि कर्म कैसे कर रहे हैं, कैसे बोल रहे हैं, कैसे उठ रहे हैं, कैसे बैठ रहे हैं। वो तो देखा साक्षात परमात्मा को ब्रह्मा के द्वारा कर्म करते देखा। स्वयं के नशे में रहने के कारण अथॉरिटी से कह सकते थे, परमात्मा का नशा कितना ऊँचा होगा, रूहानी नशा है ना। परमात्मा पिता सर्व सारे सृष्टि तीनों लोकों के जो पिता हैं, सारी आत्माओं के पिता हैं, सिर्फ मनुष्य आत्मा नहीं, सारे जीव जंतु आत्माओं के भी। तो स्वयं के नशे में रहने के कारण अथॉरिटी से कह सकते थे कि अगर साकार द्वारा, मतलब ब्रह्मा के तन में रह करके, ब्रह्मा भी उनकी आत्मा भी है और परमात्मा की आत्मा भी एक ही शरीर में है, के द्वारा कोई उल्टा कर्म भी हो गया तो सुलटा कर देंगे, कि परमात्मा उसको ठीक कर देंगे, है ना। कोई बड़े बच्चे ने कुछ गलत किया हो तो बड़े पिता जो आकर के क्या करते हैं, उसको बड़े बच्चे को ठीक करते हैं, तब जाकर के क्या होता है, छोटे बच्चे भी ठीक हो जाते हैं। तो यहाँ पे ठीक करना मतलब उस रीति से नहीं, चूंकि हम दुनियावी रीति से समझते हैं, मारपीट करना, डांटना, डराना, वो नहीं। तो परमात्मा कहते हैं कि मैं प्यार से पुचकार से सब कुछ ठीक कर दूंगा, अगर ब्रह्मा के द्वारा भी कुछ गलती हो जाए तो। साकार द्वारा कोई उल्टा कर्म भी हो गया तो सुलटा कर देंगे। स्वयं के स्वरूप की स्मृति में रहने से, स्वयं के स्वरूप की स्मृति में कौन हूं रहने से ये नशा रहता है कि कोई कर्म उल्टा हो ही नहीं सकता। लेकिन यही तो प्रैक्टिस है, यही तो सबसे ऊंची प्रैक्टिस है कि मुझे अपने आप को आत्मा समझ करके कर्म करने हैं। घड़ी घड़ी सांसों श्वास अपने आप को आत्मा समझना है, तभी जाकर के मुझे परमात्मा याद आते हैं, तभी जाकर के मुझे कर्म कैसे करने याद आते हैं। अच्छा इंसान बनना तो तभी हो सकता है जब हम अपने आप को एक आत्मा समझ करके कर्म करें। देह समझ करके कर्म करेंगे तो सारे काम बिगड़ जाएंगे, वहां पे लोभ आएगा, अहंकार आएगा, ईर्ष्या आएगी, घृणा आएगी, नफरत आएगी। तो आत्मा जहां समझे मैं एक आत्मा इस शरीर के द्वारा कर्म करा रही हूं, इन कर्मेंद्रियों के द्वारा कर्म करा रही हूं, तो मुझे ध्यान रहेगा। लेकिन मैं एक माँ बाप बच्चा बहू पति समझ करके कर्म किया तो वहीं अहंकार या ईर्ष्या या घृणा या नफरत या ऊंच नीच के भाव और भावनाएं आएंगी। तो परमात्मा कहते हैं हो ही नहीं सकता उल्टा कर्म, अगर क्या करें, स्वयं के स्वरूप की स्मृति में करें। आप बच्चे भी जब स्वयं की स्थिति में स्थित रहो, स्वयं की स्थिति में स्थित रहो, तो जो संकल्प चलेगा, सोचो उसकी क्वालिटी कैसी होगी। जो संकल्प चलेगा, जो बोल बोलेंगे वह कर्म करेंगे।
वही संयम मतलब नियम बन जाएगा मतलब आपके परिवार में वो नियम बन जाएगा। अगर आप एक पिता है, एक माता है, एक हस्बैंड है, एक वाइफ हैं तो आप जो आत्मिक स्वरूप में होकर के जो कर्म करेंगे, लोग आपको देख करके फॉलो करेंगे तो वही एक नियम बन जाएगा आपके घर का। तो सोचिए कितना ज़रूरी है, परमात्मा कहते हैं कि मैं घर घर में आकर के स्वर्ग बनाता हूँ, लेकिन उसके लिए स्वर्ग बनाने के लिए परमात्मा स्वरूप की स्मृति और स्व की स्मृति रहनी बहुत ज़रूरी है। तो इसके साथ आज का आपका दिन शुभ हो और आप स्वस्थ रहें एंड अपने आप को बचा के रखें, घर में रहें। ओम शांति।